जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पीडब्ल्यूडी स्टूडेंटों के एक ऐसे जोन के बारे में कि जिसको जो है या डेंजर जोन कहा जाए या सेफ जोन कहा जाए। इसको जो है तय कर पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि यहाँ पे स्टूडेंटों के जो है 60 प्लस मार्क्स जो है बहुत ही कम देखने को मिल रहे हैं। बहुत ही मशक्क़त करने के बाद मुश्किल से सात से आठ स्टूडेंट जो है यहाँ पे जो है 60 प्लस मार्क्स देखने को इस जोन से मिल रहे हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं, जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इलाहाबाद जोन के बारे में, क्योंकि यहाँ से जो है स्टूडेंटों के मार्क्स जो हैं बहुत ही कम जो है 60 प्लस देखने को मिल रहे हैं। तो देर न करते वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ पर पहला कट ऑफ आया हुआ है रजत पाल जी का है ये, इनके sixty six point five nine marks से वी आई कैटेगरी से हैं ये, तो इनका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। ये भाई अपनी डीवी की तैयारी तत्काल शुरू कर दें। अगला है अंशु राजपूत जी का है, इनके 71 मार्क्स है, तो इनका भी सिलेक्शन 100 परसेंट हो जाएगा। ये लोग अपनी पूरी तरीके से डीवी की तैयारी करें। यहीं अगला है नितेश वर्मा जी का है, तो इनका भी सिलेक्शन जो है 100 परसेंट हो जाएगा, इनके भी जो है 65 मार्क्स हैं। अगर वहीं देखें टैलेंट बोलता है जी का जो है, इनके भी 61 मार्क्स है, इनके भी सिलेक्शन होने के 100 परसेंट चांसेस बन रहे हैं। अगला देखा जाए एल कैटेगरी से है नागेंद्र कुमार यादव जी का है, 62 मार्क्स है, तो इनका भी सिलेक्शन 100 परसेंट हो जाएगा। अगला है आपका मिस्टर रवि, मैथमेटिक्स का है, एलडी कैटेगरी से हैं, ये भी इलाहाबाद से ही हैं, इनका 65 मार्क्स है, इनका इनका भी सिलेक्शन जो है 100 परसेंट होने वाला है। अगला है आपका ग्रोन विथ मेंटल फूड का है आपका, तो इनका भी जो है 62 मार्क्स है। तो जी ये जो स्टूडेंट्स हैं इनका जो है 100 परसेंट सिलेक्शन होने वाला है। ये स्टूडेंटों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग तत्काल अपनी डीवी की तैयारी जो है शुरू कर दें। तो अब रही बात इस जोन की कटाव के बारे में, तो इस जोन को कटाव के बारे में जो है भी कुछ तय कर पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि यहाँ से स्टूडेंटों की संख्या जो है बहुत ही कम देखने को मिल रही है। अब आप सोच सकते हैं इसी इतनी मशक्क़त के बाद यहाँ से जो है मुश्किल से जो है सात से आठ एलडी के ऐसे स्टूडेंट देखने को मिल रहे हैं जिनके मार्क्स जो है सिक्सटी प्लस है। तो यहाँ की अगर कटाफ की अगर बात की जाए तो यहाँ की कटाफ क्या हो सकती है, तो अगर बहुत ही अगर आप ये कह सकते हैं कि अगर एकाएक स्टूडेंट यहाँ मतलब यहाँ पे अगर धांधली नहीं हुई तो यहाँ पे एल डी कटाफ अगर देखी जाए तो तिरपन से लेकर के अट्ठावन के बीच यहाँ पर कटाफ हो सकती है एल डी की, और इसी के आसपास कटाफ जो है एल डी की और वी आई कटाफ जो है आसपास देखने को मिल सकती है। तो इसके बीच ही कटाफ इस जोन की होनी चाहिए। अगर इसके ऊपर कटाफ गई तो निश्चित रूप से आप समझ लीजिए कि इस वैकेंसी में यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं गड़बड़ी देखने को मिलेगी, जैसा कि आपको गड़बड़ी देखने को कुछ जोनों में मिल भी रही है। तो ऐसे मुझे भाई जानकारी को पाने के लिए चैनल को शेयर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।